Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है भारत is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे भारत की बेटी और हिंदुस्तानी शेरनी, सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी, जो कि आज बात करेंगी भारत में छिपे हुए भारत विरोधी यानी भारत के जो दुश्मन है उनको आज मुंह तोड़ जवाब देंगे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
गालियां भी दिलवा सकती है, ये जुबान तालियां भी दिलवा सकती है। तो अरविंद केजरीवाल को पहले तालियां मिली थी, फिर उसके करतूत ने, उसकी जुबान ने उसको गालियां भी दिलवाई। और आज दिल्ली के लोग, क्योंकि आप सबको पता है कि मैं हफ्ते में 2 दिन 3 दिन मैं दिल्ली में ही रहती हूँ, आज दिल्ली के लोग तुमको पता है पटाखे फोड़ रहे हैं और मिठाइयां बांट रहे हैं आपस में। वही ऑटो वाला जो अरविंद केजरीवाल का सबसे बड़ा भक्त था, वही गली कूचे वाले लोग जो अरविंद केजरीवाल के सबसे बड़े भक्त थे, आज मिठाइयां बांट रहे हैं, आज एक दूसरे को रंग लगा रहे हैं कि भैया दिल्ली का सबसे बड़ा चोर जेल चला गया। अब आप सोचो,
एक दो चीज मैं कहना चाहूंगा इस बात में, मतलब मैंने जो उनकी वीडियोस वगैरह या क्लिप देखे, ये बिल्कुल मैं जानता हूं कि वो स्टार्ट में ये कहते थे कि भाई सिक्योरिटी तो मुझे चाहिए ही नहीं, मतलब उनका जो एक कंसेप्ट था वो यही था कि मैं तो हूँ आम आदमी, तो मुझे सिक्योरिटी नहीं चाहिए, मुझे खतरा नहीं, और बाद में सिक्योरिटी वो लेते नजर आए। लेकिन pakistan में जो उनका एक इमेज है वो मैं जरूर बताना चाहूंगा कि pakistan में बहुत सी ऐसी सियासी पार्टीज हैं जो बाकायदा तौर पे ये बात करती हैं कि भाई हम एक ऐसा कंसेप्ट लाएंगे जैसा दिल्ली में आम आदमी पार्टी कंसेप्ट लेके आई, फ्री बिजली, फ्री राशन और ऐसे मेडिकल सर्विस वगैरह। एक तो ये चीज, फिर पब्लिक में खास तौर पे pakistan की पब्लिक, खास तौर पे मैं लाहौर में ज्यादा होता हूँ, तो वहां पे आम आदमी पार्टी को एक रोल मॉडल, मतलब ऐसा समझा जाता है कि यार अगर ये कहा जाता है कि इंडिया तरक्की कर गया तो उसमें कहीं ना कहीं ये चीज लेके आते हैं कि देखो वहां का एक सीएम है, वहां की दिल्ली में अगर देखा जाए तो फ्री बिजली है, फ्री राशन है, फ्री स्कूल है, ये सब कुछ है और आम आदमी पार्टी ये सब कुछ कर रही है। अब ये चीज आप ज्यादा बेहतर जानते हैं। इवन मैं तो ये भी कहूंगा डेफिनेटली इंटरनेशनल हम अफेयर्स को कवर करते हैं तो देखने वाले जितने भी लोग हैं ज्यादातर इंडिया से हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि जो एक कंसेप्ट pakistan में बनाया गया, जो एक इमेज pakistan में आम आदमी के पार्टी के हवाले से बनाया गया, क्या वो ठीक है, या जो नाज़िया इलाही खान साहिबा बोल रही हैं कि भाई ये चीजें ऐसे स्कैंडल और इस तरीके से स्कैम किए गए हैं, वो बात सच है। आप आम आदमी पार्टी या अरविंद केजरीवाल साहब के बारे में क्या कमेंट रखते हैं, ये आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नाज़िया जी, आपको सुन के हैरत हुई कि भाई हमारे मीडिया पे ये एक इमेज था, और मैं ओपनली मैं भी एक चीज ये कह दूं कि मैं खुद बहुत इंप्रेस था कि यार देखो आम आदमी, मैंने तो इवन झाड़ू देते हुए भी उन्हें देखा तो मैंने बोला कि यार देखो क्या बात है, इस तरीके से पॉलिटिशियन,
ये आप अपनी बात कर रहे हैं शोएब। इवन जब अरविंद केजरीवाल अन्ना हजारे जी के साथ बैठे हुए थे तो उस वक्त मैंने भी ऐसा सोचा था कि बहुत पढ़ा लिखा इंसान है, बहुत पढ़ा लिखा व्यक्ति है, और कहीं कहीं ना कहीं इसके अंदर देश के हित में बहुत मोहब्बत होगी, बहुत प्रेम होगा।
और बहुत सादा।
पर मैंने इसके कदम को जब समझना स्टार्ट किया तब मैंने कैलकुलेशन बैठा लिया था। जब पहली बार ये तौकीर रजा से मिलने के लिए गया था तब मुझे समझ में आ गया था कि ये वो तौकीर रजा से मिलने गया है जो हमेशा हमेशा भारत के मुसलमानों को औरंगजेब का स्लीपर सेल बनाता रहता है। जब आम आदमी पार्टी के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल का करीबी एमएलए अमानतुल्लाह खान रोहिंग्या और पाकिस्तानी मुसलमानों को देश में घुसपैठिया बना करके इज्जत से रखने के लिए दिल्ली में राइट कराने की कोशिश किया अमानतुल्लाह खान, तब मुझे समझ में आया कि भाई ये तो उसको सपोर्ट कर रहा है जिससे भारत नफरत करता है। देखिए भारत नफरत किन किन से करता है, इसके मैं कुछ चीजें आपको बताना चाहूंगी जो आप भी गौर से सुने। शोएब, बुरहान जैसे आतंकी जिहादी वहशी को शहादत और शहीद घोषित करने वाला मुसलमान, अफजल गुरु की फांसी पर शर्मिंदा और उसकी मौत पर मातम करने वाला ओवैसी और भारत का मुसलमान, अजमल कसब के हाथ पर मजार शरीफ का पीला और लाल धागा को कलावा साबित करने वाला अरविंद केजरीवाल का एमएलए और भारत का मुसलमान, कमलेश तिवारी का गला रेतने वाला मुसलमान, भारत के पार्लियामेंट पर अटैक करने वाला मुसलमान, बदायूं के दो मासूम बच्चों का गला रेतने वाला मुसलमान, कश्मीर के गरीब मासूम बच्चों के हाथ में पत्थर देने वाला भी मुसलमान, याकूब मेमन के जनाजे पर नमाज पढ़ने वाला भी मुसलमान, ओसामा बिन लादेन की मौत पर मातम और जिहादी को शहादत का दर्जा देने वाला भी मुसलमान, उन 1665 और औरंगजेब के जमाने से लेकर के 2024 तक हिंदुओं पर अत्याचार करने की साजिश करने वाला भी मुसलमान। और उसकी जिंदा मिसाल के कल अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में कुछ बच्चे, वहां के छात्र जो हैं वो होली का एक फेस्टिवल मना रहे थे और जितने भी मुसलमान वहां के छात्र हैं उन्होंने पिस्टल, बम, गोली निकाल दिया और नमाज पढ़ना स्टार्ट कर दिया और नारे तकबीर का लगाना स्टार्ट कर दिया। मानो ये आलम हो चुका था कि मुसलमान छात्र हिंदू छात्रों की मॉब लिंचिंग कर रहे थे और बजाते एफआईआर हुआ है। और ऐसे मुसलमानों को अरविंद केजरीवाल ने सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिया था, तो ये भारत एक्सेप्ट नहीं करेगा।
ठीक है, चलें, ये तो जाहिर बात है, अभी आगे आपके इलेक्शन भी आने वाले हैं और इलेक्शन में बहुत सी चीजें क्लियर हो जाएंगी। नाज़िया जी, ये आपका इंटरनल मैटर था पॉलिटिक्स का, और मेरा ये टॉपिक भी बेसिकली ये था कि भाई इंटरनल मैटर पे जब खास तौर पे इंडिया कंप्रोमाइज नहीं करता, चाहे वो जर्मनी हो, चाहे वो कनाडा हो, चाहे वो मालदीव हो या कोई भी कंट्री हो, इवन बांग्लादेश भी अगर कोई इन्वॉल्वमेंट या इवन रशिया भी कोई इन्वॉल्वमेंट या यूएस ने भी कोशिश की सीए के ऊपर बात करने की, तो उसे भी प्रॉपर मुंह तोड़ जवाब दिया गया, प्रॉपर मतलब वो किया गया। इस चीज से मैं इंस्पायर हूं इस वजह से कि जैसे आपकी फॉरेन पॉलिसी है कि सबके साथ बेहतर चलना, लेकिन जो इंटरनल मैटर या आपकी सिक्योरिटी के ऊपर बात करता है आप बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड जवाब देते हैं। मैं एज ए पाकिस्तानी चाहता हूं कि काश हमारे pakistan की भी ऐसी पॉलिसी हो। ऐसा नहीं कि हम बोले भारत हमारा दुश्मन है, भारत जो है वो वहां पे गलत हो रहा है, लेकिन चाइना के बारे में बात आए तो हम खामोश हो जाएं। हम कहें यूएस हमारा दुश्मन है, यूएस हमारा दुश्मन है, लेकिन किसी और कंट्री के बारे में बात आए तो हम खामोश हो जाएं। हमें जहां पे कुछ गलत होता नजर आए, खासतौर पे अपने कंट्री को लेके, हमें वहां बोलने की जरूरत है। अगर हम किसी एक कंट्री के ऊपर बात करेंगे या इल्जाम लगाएंगे और दूसरे कंट्री जहां पे वाकई में वो चीज हो रही है, अब चाइना के मुस्लिम के ऊपर हम बात आज तक, मैं ये श्योरिटी से कहता हूं, मुझे कोई भी pakistan से अगर देख रहा है, कोई एक मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया से किसी एक एंकर का, किसी एक मीडिया पर्सन का प्रोग्राम दिखा दीजिए जिसने चाइना के मुसलमानों के ऊपर बाकायदा तौर पे प्रोग्राम किया हो, तो फिर हमें आइडिया हो कि हाँ भाई वाकई में हमारे जो उनसे लोग हैं दर्द रखते हैं मुसलमानों के लिए। ये मुसलमानों का दर्द नहीं, ये उम्मत मुस्लिमा का दर्द नहीं, ये अपना एक मतलब होता है, अपना एक एजेंडा होता है, जो कि हम कोशिश करते हैं इसको ज्यादा से ज्यादा एक्सपोज किया जाए। नाज़िया जी, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, और लास्ट में मैं यही कहना चाहूंगा कि मेरी जितनी भी ये डिबेट थी, गुफ्तगू थी, आप उससे एग्री कर सकते हैं। नाज़िया जी से जो भी किसी को अगर कोई इख्तलाफ हो या आप उनकी बातों से एग्री करते हो, आप COMMENT बॉक्स में बता सकते हैं। और अगर किसी को ऐसा लगे कि वो काउंटर करना चाहता है नाज़िया इलाही खान को, वो उनकी किसी बात को गलत साबित कर सकता है, तो नाज़िया जी क्या आप चाहेंगी कि अगर let's suppose कोई भी pakistan से जर्नलिस्ट हो, कोई आम आदमी हो या इंडिया से कोई जर्नलिस्ट हो, उसे ऐसा लगे कि नाज़िया इलाही खान झूठ बोल रही हैं, तो आप क्या इनवाइट करती हैं या आप चैलेंज उनका एक्सेप्ट करना चाहेंगी कि हाँ भाई आए हम बात करते हैं?
भाई मैं तो बाहें फैला करके welcome कह रही हूँ, खुश आमदीद, आए प्लीज आए, मुझसे बात करें, लेकिन हवाबाजी पे बस मेरी एक ही शर्त है, सीएए पर pakistan छाती पीट रहा है, आपके pakistan में जो अफगानी 40 साल से पड़े हुए हैं उनको सिटीजनशिप दीजिए ना, दे दीजिए।
हाँ, लॉजिक के साथ।
काहे उनको लात जूता मारते रहते हैं, काहे उनकी प्रॉपर्टी हड़प करते रहते हैं, उनकी बहू बेटियों को लूटते रहते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि जिस किसी को भी, मौलवी, मुल्ला, खारी, इस्लामिक प्रीचर, रोड का आदमी, मतलब एक शॉपकीपर, घर की कोई मतलब जिहादन औरत या कोई बहुत अच्छी औरत या पढ़ी लिखी औरत, जिसको भी एनीवन एनीवन जिसको भी मुझसे कन्फ्रंटेशन में बैठना है और इस दुनिया के किसी भी कोने से बैठना है, वो मेरे साथ बैठ सकता है, लेकिन शर्त सिर्फ इतनी होगी कि हवाबाजी पे बात नहीं होगी, सारे सबूतों के साथ और डेटा के साथ बात होगी।
हाँ। बिल्कुल ऐसे ही है। और मैं वेट कर रहा हूँ, बहुत से लोग मुझे ऑफ the camera तो कहते हैं कि भाई वो गलत है, ये गलत है, लेकिन मैं बहुत सी वीडियो में पहले भी कह चुका हूँ कि अगर किसी को गलत लगता है, मैं यहाँ पे नाज़िया इलाही के सामने बैठ के कह रहा हूँ, मैं भी वो गलत हूँ, आए, लेकिन आप with logic, with proof, with document आप आए, उन्हें गलत साबित करें। मैं क्या बल्कि मेरी देखने वाली ऑडियंस जरूर आपको कहेगी कि हाँ भाई आप ठीक हैं, लेकिन सिर्फ इतना कह देना कि नहीं जी ये तो उनको सपोर्ट करते हैं, ये तो उनको सपोर्ट करते हैं, ये तो बीजेपी को सपोर्ट करती है, तो ये तो हिंदुओं को सपोर्ट करती है, ये मुस्लिम नहीं है, सिर्फ इतना कहने से किसी भी मतलब आप किसी लॉजिक को नहीं जुटला सकते, किसी सच्चाई को जुटला नहीं सकते। बहुत जबरदस्त रही आज की वीडियो, बहुत अच्छा रहा नाज़िया जी के साथ ये डिस्कशन। कमेंट बॉक्स में अपनी ओपिनियन जरूर।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आएगा, जहां पे नाज़िया खान जी ने बात की भारत में छुपे हुए स्लीपर सेल्स की, जो भारत में रह के भारत के विरोध में काम कर रहे हैं। फिर आपने देखा चाहे उन्होंने बात की अरविंद केजरीवाल की या फिर ओवैसी की, पर एक बात मुझे नाज़िया खान जी की बहुत ही बेहतरीन लगी, जिसमें उन्होंने ये कहा कि जैसे भारत की फॉरेन पॉलिसी जहां पे वो फॉरेन कंट्रीज को मुंह तोड़ जवाब देता है, वैसे ही भारत के अंदर जो छिपे हुए भारत के दुश्मन है उनको भी वैसी बिल से बाहर निकाल के उनको सजा देने की जरूरत है। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।